Hello and welcome to your favourite channel BRAINO SOLUTIONS। देखो बच्चों, आज मैं तुम लोग को थोड़े से जो है जो एंट्रेंस के एग्जामिनेशन में आते हैं क्वेश्चन, Jamia, A.M.U या कोई भी एंट्रेंस जिस नाइन्थ का होता है उसके कुछ क्वेश्चंस करा दूंगी, ठीक है। तो देखो बच्चों, सपोज करो तुम्हारे पास अगर क्वेश्चन आता है sixty four raise to power seven by eight divide by eight raise to power five by three, इसको कैसे सॉल्व करोगे? तो देखो बच्चों, क्या करेंगे हम यहाँ पर सिक्सटी फोर, तो एकदम मेरे दिमाग में फ़ौरन आ रहा है एट इंटू एट होता है, एट एट तो सिक्सटी फोर होता है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगी बच्चों, ये देखो तुम, अच्छा सिक्सटी यहाँ पे जो है तुम्हारा यहाँ पे सिक्स है, ठीक है। मैं क्या कर सकती हूँ, एट को लिख सकती हूँ two to the power three into again eight हो जाएगा टू टू the power three, ठीक है, सही है। टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, ठीक है, क्लियर है। हमको पता है बेटा जब भी सेम बेस होती है a to the power m into a to the power m, तो ये क्या हो जाता है, बेस को एक लिखकर इन दोनों को जो पावर्स होते हैं उनको ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ ये क्या हो जाता है, एम प्लस एन, राइट। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा two to the power three plus three six, ठीक है, क्लियर है। चलो, तो मैं सिक्सटी फोर को कैसे लिख दूँ, two to the power six, right. इसके ऊपर क्या है, सेवन बाय सिक्स, ठीक है बच्चों, नॉर्मल जैसे तो वैसे ही लिख दिया। अब ये देखो, ये है eight raise to the power five by three, ठीक है। एट को मैं क्या लिख सकती हूँ, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, मतलब टू टू the power three. मैं एट को ऐसे लिख सकती हूँ, ठीक है। ये सिक्स से ये वाला ये कैंसिल आउट हो जाएगा, होता है कैसे, कैसे हो जाएगा, देखो एक दफ़ा और देखो कैसे होगा ये, ये हो जाएगा six into seven upon six है, ये ऐसे ही तो लिखा हुआ है, है ना। और नीचे क्या लिखा हुआ है, ये two three into five by three, ये ऐसे ही लिखा हुआ है। तो हम क्या कर सकते हैं, six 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 cancel out हो गया, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, क्या बचा तुम्हारे पास, two raise to the power seven, one into seven seven divided by two to the power five into one five. अब देखो बच्चों, एक और फॉर्मूला है हमारे पास, क्या, a to the power m divided by a to the power n, same base और डिफरेंट पावर्स हो, हम क्या करते हैं उसमें, तो हम बेस लगाकर एक पावर्स को सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा two to the power five minus seven minus five कितना हो जाएगा, टू, ठीक है। अब ज़रा टू को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करो, कितना हो जाएगा, फोर। कोई फोर यहाँ पे ऑप्शन है, तो हाँ बच्चों फोर कौन सा है, डी ऑप्शन है, ठीक है। तो answer D is the correct option, right. अब आ जाओ तुम क्वेश्चन नंबर टू पर इसके। देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू तुम्हारे पास है, find the value of fifteen to the power three plus five to the power three divided by two twenty five plus twenty five plus seventy five. ऐसे देखो कुछ नहीं समझ में आ रहा है क्या करना है। तो देखो बच्चों, मेरे पास एक फॉर्मूला है a cube plus b cube का क्या फॉर्मूला होता है, a plus b into a square plus b square minus a b. कैसे याद रखोगे, अगर ये प्लस का साइन है तो यहाँ पे प्लस लगाओ, लास्ट में माइनस कर दो, ठीक।
देखो तो मैं क्या कर दूंगी, fifteen cube plus five cube क्या हो जाएगा ये ए प्लस बी मतलब फिफ्टीन प्लस फाइव। ठीक है, पहले सिंपल तुम लोग प्लस का साइन लगा दो, फिर क्या करोगे ए स्क्वायर मतलब फिफ्टीन का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर मतलब फाइव का स्क्वायर माइनस फिफ्टीन इंटू फाइव। ठीक है, A square plus B square minus A into B. ठीक है, तो देखो बच्चों अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर। अब नीचे क्या था बच्चों यहाँ पर 225, 225 जल्दी बताओ किसका स्क्वायर होता है। तो 225 बच्चों 15 का स्क्वायर होता है, सबको याद होना चाहिए। देखो 15 इंटू फिफ्टीन करके देखते, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, सिक्स सेवन, वन फाइव ज़ा फाइव, वन वन ज़ा वन, फाइव टू वन, two twenty five आ गया। सबको याद होना चाहिए कि 15 का स्क्वायर 225 है। मैं इसको 15 का स्क्वायर लिख दूँ 225 को। ठीक है बच्चों, अब देखो बच्चों 25 किसका स्क्वायर है, ये तो खैर सभी को पता होगा, 25 है बच्चों 25 का स्क्वायर है ना, तो ये हो गया 5 का स्क्वायर माइनस 75 को कैसे लिख सकती हूँ, एक दफ़ा मैं ट्राई करके देखती हूँ कि 15 इंटू फाइव सेवेंटी फाइव आ रहा है कि नहीं आ रहा है, या फिर 5 से डिवाइड कर लो, 75 को 5 से डिवाइड करना ज़रा सा, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सही है। इसका मतलब five into fifteen seventy five होता है। तो मैंने क्या करा, अपनी अकल लगाई, मैंने 75 को बच्चों 15 इंटू फाइव कर दिया। ठीक है, सही है बेटा। कंपटीशन में क्या होता है, वक्त कम होता है और ये होता है कौन कम वक्त में ज़्यादा आंसर्स लिख ले, है ना, उसको आंसर कर दे, है कि नहीं। देखो आता सब बच्चों को है, लेकिन जो कम वक्त में कर लेगा ना उसका सिलेक्शन हो जाता है। अब ये देखो, ये 15 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर माइनस फिफ्टीन इंटू फाइव, वही तो लिखा है सेम नीचे, दोनों को कैंसिल आउट कर दो, सिंपल। ऐसा नहीं करना इसको अलग कैलकुलेट करो इसको अलग कैलकुलेट करो, नहीं भाई, टाइम बचाना अपना। 15 प्लस फाइव ट्वेंटी, आंसर क्या है तुम्हारा 20 हो गया, ऑप्शन ए। ठीक है बच्चों, अब आ जाओ इसके क्वेश्चन नंबर 3 पर। देखो बच्चों क्वेश्चन है तुम्हारे पास the solution of the equation. ये इक्वेशन इसका तुम्हें सॉल्यूशन बताना है। सॉल्यूशन का मतलब क्या है, इन्होंने तुमसे ये नहीं पूछा find the value of x, इन्होंने तुमसे थोड़ा ट्विस्ट कर दिया, ये पूछ लिया तो find the solution of the equation. ठीक है, तो तुम्हें सॉल्यूशन का मतलब उस वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, क्लियर है। यहाँ पे क्या करोगे, two x minus three upon two x minus two है। ठीक है, this is equal to minus two upon three. क्या करोगे बच्चों, सीधा हम ना यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, 3 इससे मल्टीप्लाई करेंगे और माइनस टू इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, 3 को करो, ये हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री, यहाँ पे आ जाओ, ये हो जाएगा two x minus two, right. कितना हो जाएगा सिक्स एक्स माइनस नाइन, ये कितना हो जाएगा minus four x, minus minus plus two two ज़ा फोर। ठीक, एक्स एक्स को एक जगह करो, ये इधर आ जाएगा प्लस का हो जाएगा six x plus four x. ठीक है, ये फोर है, माइनस इधर आके प्लस का हो जाएगा, ये बन जाएगा तेरह, ये हो जाएगा दस एक्स, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, थर्टीन बाय टेन, ठीक है। यहाँ पे कौन सा है, यहाँ पे C is the correct option, ठीक है। ये भी तरीका ना समझ में आए कि भाई मेरे नहीं समझ में आ रहा क्या करना है, वक्त बहुत कम है। सपोज करो तुम्हारा एक जो है ज़ीरो है, ठीक है, एक काम करो, अब क्या करोगे, एक्स की जगह ज़ीरो रख के देख लो। एक्स की जगह अगर मैं ज़ीरो रख के देखती हूँ ये कितना हो जाएगा, तो टू इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो गया, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू वो वाली पुट कर करके देख लो। अगर ऐसे नहीं समझ में आ रहा है कैसे करना है, टाइम बहुत कम है, एक ज़ीरो है, एक वन है, एक माइनस वन है यहाँ पर, तो क्या करोगे, तो एक्स की जगह ये रख के देख लो, देखो ये दोनों इक्वल आ रहे हैं या नहीं आ रहे, ठीक है बच्चा। तो बस ये होना चाहिए कि बस मेरा तो आंसर, मुझे मतलब नहीं, कोई मेरा सोल्यूशन नहीं देखेगा, सब क्या देखेंगे कि इसने कौन सा आंसर टिक करा है, ठीक है। और नहीं भी आ रहा है कुछ समझ में तो बेटा, अच्छा नेगेटिव मार्किंग होती है तो मैं ये भी नहीं कहूँगी, अगर नेगेटिव मार्किंग है तो फिर कुछ मत लगा के आना, छोड़ देना, लेकिन अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो भाई कुछ तो लगा के ही आना। देखो बच्चों, तुम्हारे पास सवाल आता है an angle inscribed in a semi circle. तुम्हारे पास एक ही सेमी सर्कल है, मैंने क्या करा, इसमें एक एंगल बना लिया ए बी सी, ये एक एंगल बन गया, ठीक है। अब ये बताओ जो सेमी सर्कल में होता है, मतलब ये सेंटर ओ है, मैंने इससे एक सर्कल बनाया, ये पूरा सर्कल था तुम्हारा, ठीक है, हमने आधा सर्कल लिया, उसमें एक एंगल बनाया, बताओ ये एंगल कितना बनेगा, तो बेटा ये angle is always a right angle, ठीक है, ये 90 डिग्री एंगल होगा। This is again an important question. कुछ नहीं करना है, खाली पता होना चाहिए कि एंगल जो है वो राइट एंगल है, ठीक है, आसान। अब आ जाओ इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो इस सवाल को एक दफ़ा और थोड़ा समझाती हूँ जिन बच्चों को नहीं समझ में आया। ये तुम्हारे पास एक सेमी सर्कल है, सेमी सर्कल क्या होता है, पूरे सर्कल का आधा, ठीक है। ये तुम्हारी डायगनल है, डायगनल है तो ऐसे ऊपर नीचे डिवाइड करती है, दो उसमें डिवाइड कर दिया इसने हाफ में, ठीक। यहाँ से मैंने एक ए बी सी एक एंगल बना लिया। हो सकता है बच्चों ये एंगल ऐसे भी हो सकता था, इसमें कोई मसला नहीं, ये एंगल तो कैसे भी जा सकता है, ये एंगल ऐसे भी हो सकता था, ठीक है। लेकिन इसका जो दो पॉइंट्स है ये वाले, ये सेंटर पे ही लाई, ये डायगनल पे इधर लाई करेंगे, हाफ बिल्कुल जहाँ पे आधा हो रहा होगा, ठीक है बस। तो ये वाला एंगल बता दो, ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल बता दो, बस ये पूछा है इन्होंने, ठीक है। तो ये एंगल अगर बेटा ये सेमी सर्कल है, पूरा सर्कल है, ये आधा हो गया, ये इधर कोई सा भी ले लो एंगल, ये जो भी एंगल बनेगा ये तुम्हारा हमेशा 90 डिग्री का ही एंगल बनेगा। अब समझ में आया बेटा, ठीक है। जो नहीं समझ में आया कमेंट सेक्शन में जाके फिर से पूछ लेना, ठीक है।
देखो बच्चों, यहाँ पे एक सवाल है तुम्हारे पास, the mean of fifteen numbers is sixty, their sum is, इसका मतलब क्या हुआ कि पंद्रह नंबर तुम्हारे पास पंद्रह नंबर हैं जिनका मीन जो है वो सिक्सटी है, तुम्हें उनका सम निकालना है। तो मेरे पास एक फॉर्मूला है, मीन कितना है सिक्सटी है, ठीक है, सम पूछा गया है, ये तुमसे पूछा गया है। टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, कितनी ऑब्जर्वेशन है, एक दो तीन चार पाँच छः पंद्रह ऑब्जर्वेशन, ठीक है, सम पूछा है खाली, तो सम कितना हो जाएगा बच्चों, sum is equal to sixty into fifteen, five six ज़ा थर्टी, सिक्स वन ज़ा सिक्स, नौ, एक ये ज़ीरो हो गया नाइन हंड्रेड। नाइन हंड्रेड कहाँ है यहाँ पे, ऑप्शन बी इज़ नाइन हंड्रेड, ठीक है। आसान है बच्चों ये वाला क्वेश्चन। अब आ जाओ तुम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो बेटा यहाँ पे क्वेश्चन है तुम्हारे पास, the sum of opposite angles of a cyclic quadrilateral is. पहले तो ये समझो कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या होता है। क्वाड्रिलेटरल क्या होता है बेटा, क्वाड्रा मतलब चार, ठीक है, एक ऐसा फिगर जिसके अंदर चार साइड्स हो उसे क्वाड्रिलेटरल कहोगे। तो देखो ये है ए, ये है B, this is C, this is D, कैसा भी क्वाड्रिलेटरल बना सकते हो, ठीक, लेकिन वो क्या है, साइक्लिक हो। साइक्लिक का मतलब क्या होता है बच्चों कि उसके जो वर्टिसेस हैं वो एक सर्कल पे लाई करने चाहिए। देखो ये इसका वर्टिस एक सर्कल के ऊपर, ये सर्कल के ऊपर, ये सर्कल के ऊपर, ये सर्कल के ऊपर, ठीक है, इसीलिए एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है। इसमें ये कह रहे हैं the sum of opposite angle is, तो हमेशा जो sum of angle B plus angle D कितना होगा, वन एटी डिग्रीज, ठीक। उसी तरीके से angle A plus angle C कितना होगा बेटा, ये भी एक सौ अस्सी डिग्री होगा, ठीक है, क्लियर। इसमें कुछ नहीं करना, खाली ये तुम्हें पता होना चाहिए। देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन में कह रहे हैं the centroid of a triangle divides the median in the ratio of. पहले तो ये देखते हैं कि मीडियन एक ट्रायंगल में होता क्या है। देखो ये वाला जो मीडियन है बेटा वो मीन मीडियन मोड से डिफरेंट है, ठीक है। अगर ये तुम्हारे पास ट्रायंगल है, ये साइड बी सी सपोज चार सेंटीमीटर है, ठीक है, तो इसमें एक पॉइंट ऐसा होगा जहाँ बच्चों ये दो दो सेंटीमीटर की बन रही होगी, आधी आधी, ठीक है। तो मैं क्या करूँगी, पॉइंट ए से उसको ज्वाइन कर दूंगी, तो ये इसका दिस इज पॉइंट पी मान लो। ए पी क्या है, A P is median of B C, ठीक है। उसी तरीके से ये ए सी सपोज करो तुम, ये छः सेंटीमीटर की है पूरी ए सी, तो एक पॉइंट ऐसा होगा जो तीन तीन सेंटीमीटर का होगा, आधा आधा डिवाइड कर रहा होगा। तो मैं क्या करूँगी, ये एक लाइन ये बना दूंगी, ये जा रही है suppose this is point D, तो बी डी जो है वो मीडियन किसकी हो गई, ए सी की, ठीक है। ए पी मीडियन किसकी होगी बेटा, बी सी की, देख लो। फिर यहाँ से ले लो, suppose this is eight centimetre A B, एक पॉइंट ऐसा होगा जहाँ पे चार चार सेंटीमीटर हो रहे होंगे, इन दोनों को ज्वाइन कर लो, इस पॉइंट को नाम दे दो आर, तो R C is median of A B, ठीक है, अब देखो बच्चों, अब मीडियन का मतलब समझ में आ गया, एक ऐसा पॉइंट जो एक साइड ऑफ अ ट्राइंगल को आधा आधा डिवाइड करता हो, ठीक है, इंटू टू हाफ्स। अब एक ये पॉइंट ऐसा है जहाँ पे तीनों मीडियन मिल रही हैं, suppose this is point O, ठीक है, तो इस पॉइंट को हम कहते हैं दिस इज द सेंट्रॉइड, जहाँ पे सारी मीडियंस ज्वाइन होती हैं, ठीक है बेटा। तो जो ये पॉइंट होता है जहाँ पे सेंट्रॉइड होता है वो उस पूरी मीडियन को टू इज टू वन के रेशियो में डिवाइड करता है, मतलब ऊपर दो पार्ट नीचे आधा एक पार्ट, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर ये मीडियन ये आया तो यहाँ पे ज़्यादा दो पार्ट, यहाँ पे एक पार्ट, ठीक है, क्लियर है। तो ये बेटा यहाँ पर क्या हो जाएगा, the centroid of a triangle divides in the median in the ratio of two is to one, ठीक है। अच्छे समझ में आया नहीं आया? देखो बच्चों तुम लोग कंफ्यूज नहीं होना, ऑल्टीट्यूड क्या होता है, जो 90 डिग्री एंगल बनाता है ये लाइन जो है वो तुम्हारी ऑल्टीट्यूड है, ठीक है। लेकिन अगर ये मैं कह रही हूँ 90 डिग्री एंगल ना बनाए, बस इस लाइन को आधा आधा डिवाइड करें, ठीक है, सही। अब जो इसका सेंट्रॉइड होगा ना बेटा, वो सेंट्रॉइड अगर समझो ये पूरी तीन सेंटीमीटर की है, ए डी लाइन तीन सेंटीमीटर की है, ठीक है, तो अब वही क्या है, तुम इसका सेंट्रॉइड निकालो तो सेंट्रॉइड क्या होगा, ये पूरी तीन है तो सेंट्रॉइड ये दो ये एक, सेंट्रॉइड यहाँ से जा रहा होगा, ठीक है, क्लियर है। टू इज टू वन का रेशियो इसे कहते हैं, ठीक है। देखो बच्चों, अब इस क्वेश्चन में तुम्हारे पास गिवन है the altitude of an equilateral triangle of side two root three is. पहले तो समझो इक्विलेटरल ट्राइंगल क्या होता है बेटा, जिसमें सारी साइड्स तुम्हारी बराबर होती हैं, ठीक है, और इसमें एंगल कितना होता है, सिक्सटी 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 डिग्री ही बनता है, ठीक है। इसकी जो एक साइड है बच्चों वो यहाँ पर क्या है बेटा, वो है टू रूट थ्री, ठीक है, एक साइड इतनी है। इसका ऑल्टीट्यूड पूछा है। एक तो बेटा सिंपल फॉर्मूला है कि हाइट क्या हो जाएगी, एक ये देखो इसमें एरिया क्या होता है, एरिया है इक्विलेटरल ट्राइंगल का root three by four A square, ठीक है। ए क्या है यहाँ पे तुम्हारी साइड है, ठीक है। अगर एरिया निकालने को आ जाए तो root three by four A square से एरिया निकालो। अभी पूछा हाइट निकालो, तो हाइट का भी बेटा फॉर्मूला है root three by two into A, मतलब root three by two. Side क्या है यहाँ पर, साइड है टू रूट थ्री, ठीक है। तो यहाँ से टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, root three into root three, इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, मैं क्या करूँगी, रूट पूरा कॉमन ले लो, थ्री इंटू थ्री कर देते हैं, ठीक है। अब जब रूट से बाहर निकालते हैं तो अगर पेयरिंग होती है तभी तो बाहर निकालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये पेयरिंग किस चीज़ की है, पेयरिंग है तीन की, तो तुम तीन बाहर निकाल दो, ठीक। ऐसे भी देखो रूट जिन बच्चों को नहीं, तो इसमें आंसर कितना है, थ्री है इसका आंसर, तो इसका आंसर ए है थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। थोड़ा सा और समझो बेटा, जिन बच्चों को रूट का समझ में नहीं आता, root five into root five है, चलो एक काम करो रूट पच्चीस निकालो, चलो एक एक मिनट रुको, चलो मैं तुम थोड़ा सा रूट का भी बता देती हूँ, ठीक है।
ये बताओ फाइव का स्क्वायर क्या होता है? पच्चीस, ठीक है? तो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा बेटा? पाँच, ठीक है? ऐसे अब बताओ चार का स्क्वायर क्या होता है? फोर फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा बेटा? चार, ठीक है? तो अगर मैं तुमसे कहती हूँ कि root four into root four, तो मैं क्या करूँगी, एक चार बाहर निकाल दो, इसका आंसर चार हो जाएगा, ठीक है? ऐसे यहाँ पे क्या था, यहाँ पे हमारे पास बचा root three into root three, क्या करोगे, तीन बाहर निकाल दो, इसका आंसर तीन हो जाएगा, ठीक है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching Braino Solutions.